मा नर्वदा के किनारे सिव मारूती मंदिर में बिराजे बाबा भोले नात वीर हनुमान दोनों भगवानों को हाद जोड़के प्रणाम करता हूँ उनका आसिरवाद मांगता हूँ हमारी सरकार बनी और हमने कहा कि सरकार केवल कानून और विवस्ता के लिए नहीं होगी कानून और विवस्ता तो होना ही चाहिए लेकिन सरकार के साथ समाज में होने वाली सभी गत्विदियों में धूम धाम से सारी सरकार लगना चाहिए बोलो लगना चाहिए कि नहीं लगना चाहिए सारे तीच त्युहार आनंद के साथ मनाए जाएंगे आज रक्षावंदन के पावन अउसर पर क्या बेहनों ने अपनी राखिया बांदी दोनों हाथ कम पड़ गए सबको प्रणाम करता हूं सबका असिरवाद मांगता हूं मंच पर विराजमान यहां के अभी नए हमारे प्रभारी मंत्री जुजहरूप प्रभारी मंत्री काम करने वाले कल से आएं तीनों विदान सबा में घूमे जोड़दार अभिजंदन करो माने दिलिप अहिरवार जी का प्रभारी मंत्री जी का एक और दिलिप है रगुकुल रीत सदा चले याई दिलिप तो हम तब से जानते हैं यह हमारे दिलिप जैसवाल जी जोरदार अभिनेंदन करो दिलिप जैसवाल जी का मेरे साथ पास के जिले की प्रभारी मंत्री हमारी सतना की बेटी सिरिमती प्रतिमा बागरी जी का अबिनेंदन करो एक और मंत्री है यहाँ आपके यहाँ तीन नदियों की त्रिवेणी है मा नर्मदा, मा सोन और तीसरी जोईला, जोईला, जोईला माता का यह जो यहाँ का प्रताब है हमारे पास भी तीन मंत्री है यहाँ पे यह त्रिवेणी विकास का संकल्प करके आई हम सब के वरिष्ट नेता यहाँ के विधायक सम्मानि विसाउलाल जी का अविनंदन करें मानि विसाउलाल जी हमारे मानि विधायक भी है और पूर मंत्री बहुत अनभोवी रामलाल रोतेल जी कोल समाज के हमारे प्रादीकरणड के अध्यक्ष जोरदार अविनंदन कर रामलाल कोल साब का ए रामलाल रोतेल साहब मैंने वो कोल समाज का आपका बनावा है ना बूर्ड रामदास पुरी जी यहां की जैसिंग नगर की हमारी जुजहारु विधायक सिरिमती मनिसा सिंग जी कहा है मनिसा जी जोरदार अभिजंदन मनिसा जी का हमारे अपने साथ बरिष्ट नेता विकास प्रादी के हो मद्बदेश टूरिजम कारफ़सन के पूर अध्यक्ष विनोध गोटिया जी उनका भी अभिजंदन है उनका भी स्वागत मिसलेश जी और हमारे जैशिंग मरावी जी कहा है जैशिंग जोरदार अभिजंदन करो मरावी जी का जोरदार ताली बजा के हमारे जेद पूर के जैशिंग मरावी जी पूरा मंच भरा पूरा सब के लिए अभिजंदन करिये साथ का स्वागत मेरे पास थोड़ा सा समय का चक्कर पड़ा पहले तो लगा कि आप आना होगा या नहीं होगा अमने का ऐसा नहीं हो सकता कुछ भी करना पड़े लेकिन अनुपूर आने की इच्छा कौन छोड़ सकता है आप सब को प्रणाम करता है और अपनी उपस्तिती लगाने के साथ आपके लिए सरकार के माध्यम से हमारा और आपका जो संबंद बना है परमात्ना करे किसी की नजर नहीं लगे हमने यह तही किया कि सकरांती गुड़ी पड़वा गुरु पुर्णिमा और अब यह रक्षा बंदन इसके पीछे-पीछे कनया जय कनया लाल भी आ रहा है बोलो गुपाल अकरेश्ट भगवाने की लोग कहते हैं आप तीश तिवार क्यो मनवारो आप धर्म की बात क्यो कह रहो हमने का हम धर्म की बात नहीं करेंगे तो क्या धर्म की करेंगे तुम्हारे पास तो हेनी कुछ कहने के लिए जिस दिन से हमारी सरकार बनी उस दिन से कह रहे हैं ये मोहनियादो जी की सरकार बनी ये योजना बंद हो जाएगी लाली लक्ष्मी योजना बंद हो जाएगी किसान सम्मान निदी बंद हो जाएगी अरे एक भी योजना बंद नी होगी डंके की चोट कान खोल के सुन लो जितनी योजना चल रही है वो सब चलेगी बलकि उससे बढ़ करके अभी दस तारीक के दिन हमारी एक करोड उनतीस लाख बेहनों के खाते में धाय-धाय सो रुपे की रासी डाली-गिरी-डाली जोरदार अभी दन-दन करो अपनी बेहनों के खाते में आने वाली रासी के लिए और उत्रे ही जिनको उचवला केस कनेक्शन मिला वो सारी बेहने और लाडली बेहने जिनके नाम पर जिस दिन पंजियन हुआ, उनका कनेक्शन का नाम था, एसी 40 लाग बेनों के खाते में, 450 उर्पया प्रती बेहन, सब के खाते में पैसा डाला गया, अपनी बेहनों की जिंदगी में, अगर दो पैसे देते हैं, तो नारी ससकती करण की दिसा में, ये बड़ा काम होता है, ये हमारा सोबा की होना चाहिए, इतनी बड़ी संख्या में बेहने आई, लेकिन आपने सबने जो आसिरवाद दिया है, आप सब को प्रणाम करता हूँ, आपका आसिरवाद यही से लेता हूँ, कितनी बड़ी राखी, 50-50, 100-100 फिट की राखी, प्रेम का मतलब, दो धागे का प्रेम, रक्षा बंदन का तिवार, हमारे सारे तिवारों के राजा है, सावन का महिना आते ही, बेहनों के आखों की चमक बढ़ जाती है, उमरती घुमरती घटाएं जब आती है, और सावन जब बरसता है, बेहनों के मूँ से, अपने माईके में भाई सईत सपरिवार व के लिए जो दुआएं गलती है वो दुआएं भगवान भी खुशो करके बरसात के रूप में हमको देता है यह आसिरवाद बहनों के बलबे मिलता है रित्वों में यह इसलिए सावन मनाया जाता है हमारा रक्षा बंदन यह पावन आपसी संबंद का बहनों और भाई के भार मुझे इस बात की प्रसनता है बोलने के लिए तुम्हें बहुत कुछ बोल सकता था लेकिन यहां जब आया हूं तो कई सारे निर्मान कारी भी यहीं पर आज लोकारपित होने का मौका मिला है मुझे बताया गया है कि यहां अपने इसी स्थान पर 201 विकास कारी के जोरदार अभिन्दन करिये अपने लिए लगबग 100 करोड के काम मान के चले यह सारे काम जिनका भूमी पूजन लोकारपन हुआ है और इसके अलावा 81 करोड 54 लाग से 116 करोड का भी आज यहीं लोकारपन हुरा जोरदार अभिन्दन करिये जिनके माद्यम से ग्राम सड़क यह यह जना के लिए 23 करोड 2 लाग 45 ग्राम विकास के 12 करोड 24 लाग के विविन्न मार्गों का निर्मान नालो का निर्मान 15 करोड 63 लाग से जल जीवन मिसन की सबी यह जना है11 करोड 40 लाग से नवीन प्रात्मिक स्वास्थ केंद्र अमलाई बेनी बारी और अनुभिवाग राजयसु पुस्पराजगड इनका सबका भी लोकारपण यही से हुआ जोरदार अभी जंदन करिए अपने कामों के लिए और जिनका भूमी पुजन हुआ है 15 करोड 14 लाग की लागत से नए 25 काम 1 करोड 7 लागत से विबिन अंगन वाडिया 5 करोड 14 लाग की लागत से मल्टी पर्पस सेंटर का निर्माण 4 करोड 4 लाग की लागत से जूनियर आदिवासी बालक छात्रावास का निर्माण सरवाही का भूमी पुजन यहीं किया है और लप्ता देवरी धंगवांग खुटा टोला लीला टोला ऐसे सभी इस्थान पर प्रात्मिक स्वास्त किंद्र के चार करोड 62 लाग की लागत से इनके यहां पर भूमी पूजन हुए हैं जोरदार अभिन दन करिये अपने इन सारे कामों को ले करके मैं जब यह खड़ा हो रहा था तो हमारे माननी विधायक सबने सामुज ग्रूप से कहा कि हमारे अनूप पूर के अंदर जिला न्याले का भवन नहीं है इसकी भारी दिक्कत है तो हमने का दिक्कत की क्या वात है आपने मांगा और हमने दिया होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए अनुपूर के अंदर जिला नयाले का नया भवन मद्वरेश सरकार की ओर से बनाने की मैं गोश्टना करता हूँ यहां मुझे बतायागा के कोतमा में सो बिस्तरी हास्पिटल की आउशकता है दिलिप जैसवाल जी ने मांगा जरा ताली वाली बजाओ तो मालुम पड़ेगा मैं देने की घोश्टना करता हूँ यह सो बिस्तरी हास्पिटल भी आपको देने की घोश्टना करता हूँ आपने कहा कि कोत्मा में सभी अनुभागी अधिकारियों को बेठने के लिए जगा नहीं है सब डिविजन आफिस हो गया है तो मैंने कहा कि इसके लिए भवन बनाने की घोशना की जाती है हर एक विभाग के लोग अच्छे से काम कर सके ये सरकार के आउशकता है बिजूरूई में प्रात्मिक स्वास्त के इंद्र सामुदाएक स्वास्त के इंद्र में उन्नेयन करना है इसके उन्नेयन की भी घोशना की जाती है जड़ा आना दो आना चाहिए लगता है कि हमारे अपने विकास के कामों में बिजूरी उप तहसील को तहसील बनाने की आपने मांग की है तो अगली बार बिजूरी मा हुआ अभी यही से बिजूरू के ओ तहसील बनाने की गोशना की जाती है राजा कछार जलासाय का अप उनर ने मांड कराने की मांग की है मैं यही से इस बात की घोशना करता हूँ राजा कछार जला सही भी बनाया जाएगा कटकोना से उरा मार्ग तीन किलोमेटर इसकी लागत चार सो अठाइस लाग लगबक पांच करोड रुपया इसको बनाने की भी घोशना हमारे द्वारा की जा रही है नेशनल हाईवे 43 कटनी गुमला चांडिल मार्ग से ग्राम पत्रोडरी मार्ग में 2.80 किलोमेटर सोड़क की भी बनाने की आपने मांग किये मैं इसको बनाने की घोशना करता हूँ अरे वाज जोड़ा तालिवजा जेदपुरा के लिए आपने एक ही किंपस में हायर सेकेंडरी भवन नवीन महाविद्यले भवन बंगमा राजनगर किसका है राजनगर आप ही का है और इनको बनाने के लिए रासी मांग किये भलबूडी से राजनगर तक सब एकी बार में ले लोगा अगली बार भी तो लेना भाई इसका परिक्षण करके इसमें भी आगे काम किया जाएगा मुझे बताया गया है कि यहाँ आडिटोरियम नहीं है अरे अनुपूर मा नरबदा का जिला और यहाँ पर सत्संग करने के लिए कोई अच्छे प्रवच्षण करने के लिए आडिटोरियम यह सब्द जमानी आडिटोरियम तो बनेगा लेकिन इसको गीता भवन की तरह चलाया जाएगा गीता भवन बनाने की घोटना की जाती हमारे सादूसंत आए आनन्द से अपनी बात कहे हमारी परंपरा तो हुआ लिए होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए तो जोरदार तालिव जाके आपके यहां गीता भवन भी बनाया जाएगा पूरे साल आप आनन्द करें सभी प्रकार की चीजों को लेके चलें मुझे बताया गया है कि अनुपूर में स्पोर्ट्स कांप्लेक्स का निर्मान किया जाना था लेकिन अभी हुआ नहीं है तो यहां स्पोर्ट्स कांप्लेक्स भी बनाया जाएगा डाक्टर के लिए भी आपने कहा है मेडिकल कॉलेज सेवन्टी फाइब थर्ड फेज में अनुपूर में मेडिकल कॉलेज चाहिए है क्या है चाहिए है हाँ चाहिए कि ना चाहिए पढ़ने ही पढ़ना रख्या कह रहा Central University के माध्यम से मेडिकल कालेज के लिए सायड डिमांड आ रही है तो हम जमिन उपलब्द करा करके उनके सयोग से मेडिकल कॉलेज भी बनाने की गोशना की जाती है हवाई पट्टी आपने कहा कि हवाई पट्टी की जरुद भी है अब एकी बार में मतलो अगली बार भी तो लेना मैं इसका परिक्षण कराने के लिए कलेक्टर को निर्देशित करता हूँ ताकि ये परिक्षण कर लेंगे तो भविस में आपका विमान तल भी बनाया जाएगा बहुत सारी बात है अब इत्ती सारी बात तो नहीं करेंगे आने वाले समय के लिए भी गुंजाइश रखते हैं अभी अनूपूर में बसिस्टेंड नहीं है तो यहां आपके यहां अलग-अलग प्रकार से मांग रही जिला स्थान का केंद्र है एसे में बसिस्टेंड का नहीं होना यह कहीं कष्ट देता है तो मैं अपनी तरफ से यहां बसिस्टेंड बनाने की भी गोशना करता हूँ लेकिन मुद्दे की बात रोजगार के साधन हमारे अपने ग्रामेंट कुटी रुद्धों की बहुत सारी प्रतरसनिया लगी थी अभी अलग-अलग प्रकार से और यहां मुझे बताया गया है के कोदो, कुटकी अलग-अलग प्रकार की फसल के बहुत सारे अलग-अलग आइटम भी बनते हैं तो सभी प्रकार के मामलों को लेकर हमारी सरकार की पहली प्राइरटी है सबसे पहले रोजगार स्वरोजगार अपने बल्बूते पर लोगों की जिन्दगी खुसाल बनाना इसलिए पूरे देश के हर महानगर नगर में जा रहा हूं और युवाओं के लिए रोजगार के उस्सर तलास करना और उनकी व्यवस्था करना ये मेरी सबसे पहली प्रायल्टी है इसलिए प्रयास किया है जबलपूर उजजेन इसी महने ग्वाल्यर अगले महने सागर उसके बाद रिवा प्रत्येक संभाग में हर जिले के अंदर हमारी ओद्धोगी किकाई बने आईटी पार्क बने रोजगार के अउसर मिले हमारे लोगों की जिंदगी अच्छी हो जाए यही चाहिए जब बिजली हो गई पानी हो गया सड़के अच्छी हो गई तब रोजगार के साधन चाहिए कि नहीं चाहिए अपने सारे लोगों को इसलिए लगातार हमारी सरकार प्रयास कर रही है कि आप मद्ध प्रदेश यसस्थी प्रदान मंत्री के नेतरत में नंबर वन का प्रदेश बनेगा जोड़दार ताली बजाम हो दिदी के लिए और हमारी जीडीपी में अपना योगदान हमारा साड़े तीन लाख करोड का विकास का बजट करमा सा चरनबद होते वे पांच साल के अंदर ये साथ लाख करोड का होने वाला है साथ लाख करोड का अकेले अपने जनजाती विभाग के अंदर इसी साल बजट को पच्चीस परसेंट हमने बढ़वाया है और लाडली बेहनाओं के खाते में 18,000 क्रोड की रासी रखने के लिए समाज कल्या महिला इम्बाल विकास का बजट 81% का नुदान हमने बढ़ाया उसमें 81% बढ़ाया प्रयासे हर्म भाग के लिए क्या महिला, क्या युवा, क्या किसान चारो प्रकार की जो जातिया माननी प्रधान मंत्री ने बताई है चारो वर्ग के विकास के लिए किसान, गरीब, युवा, महिला सबका जीवन बहतर से बहतर बने मा नर्वदा के किनारे की बात अभी ने अपने नहीं कही है मा नर्वदा को लेकर के भी हमने योजना बनाई है बहुत जल्दी मा नर्वदा के परिक्रमा वासियों की सुविदा के लिए भी घाट निर्मान, चाया के स्थान और अन्नछेतर हित्यादी बनाने के लिए भी सरकार कटी बद्ध है ये विकास का संकल्ब करने वाली सरकार है हम और आप मिलेंगे मद्वदेश को एक नए रूप में ले जाने का संकल्ब करेंगे आज के साउसर पर आने वाली रक्षा बनतें के तोहार पर आप और जितनी बेहने बेठी है आपके सब के खाते में पैसे आ गया है आप उस पैसे से कोई अपनी मिठाई खरी दे कपड़े खरी दे जो मर्जिया बच्चों के खिलों ने लें और आप 19 तारीक को जब आपने भाई को तिलक लगाओगी तो मैं मान के चलूआ कि मुझे तिलक लग गया सरकार को तिलक लग हादा के किनारे बाले जब आयोध्या में मुश्क्रार ने क्या भी गाड़ा उनका भी आनन्द आना चाहिए आना चाहिए वह लो क्रस्ट कनईया लाले की आने वाली जनमाष्ट में सरकार के माध्यम से पूरे प्रदेश में धूम धाम से मनाने का निर्णे हमारी सरकार ने किया है तिवार आनंद से मनेंगे तो भगवान का आसिरवाद मिलेगा और बहुत सारे अलग-अलग उस समय के कामों की गोशना भी बहुत जल्दी होने वाली है मेरी अपनी और से आज एक बार फिर अनुपूर और अनुपूर वासियों का बहुत बहुत आभार मानता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद भारात माता की भारात माता की बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद मानने आपके आशिर्वचन के लिए मानने मुख्य मंत्री जी से विनम्र आगरः विभिनने शास के योजनाओं का लाव हमारे हित ग्राहियों को आप अपने शुब करकरब्रों से लाभानवीत करें महिला एवं बालविकास लिभाग के अंतरगर सबसे पहले मंच परामंत्रित करती हूँ मुख्य मंत्री लाड़ी लक्ष्मी योजना के अंतरगर आश्वासन प्रमान पत्रे के लिए कुमारी इवान सी राठोर इन्हें हितलाव 1,43,000 रुपय का प्रदान करने की कृपा करें प्रदान मंत्री मात्रवंदना योजना के तहत श्रीमती रिद्धिमा कुश्वाहा को 5,000 का हितलाव राष्ट्री ग्रामी नाजिवी का मिशन के तह स्वासहायता समू बैंक लिकेज ग्रात्री स्वासहायता समू सिवनी को 2,60,000 का हितलाव सीता स्वासहायता समू मनोरा को 4,76,000 का हितलाव जिला उद्योग एवम व्यापार के तह सब्सक्राइब